नमस्कार दोस्तों, yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आज हम एक R290A के एयर कंडीशनर में गैस चार्जिंग करेंगे और इसके बैक प्रेशर के बारे में जानेंगे। जो दोस्त नहीं हैं वो वीडियो में लास्ट तक बन रहिएगा और जो दोस्त इस मामले में परिपक्व हैं वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। दोस्तों आप फ्लेमेबल रेफ्रिजरेंट पर जब काम कर रहे होते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। सबसे पहले आपका जो उपकरण है वो डीपली वैक्यूम होना चाहिए, यानी कि 90% आपका उपकरण वैक्यूम होना चाहिए। इस बात को आप श्योर कर लें कि आपका वैक्यूम अच्छा हुआ है, क्योंकि अगर अच्छा वैक्यूम नहीं होगा तो उसमें अनकंडेंसेबल गैसें रह जाएंगी, अन्य पानी के वाष्प रह जाएंगे, नमी रह जाएगी, तो आपका जो रेफ्रिजरेंट है वो ठीक प्रकार से कूलिंग नहीं कर पाएगा, क्योंकि कंप्रेशन अगर सही नहीं होगा तो कूलिंग भी सही नहीं होगी और जिससे आपके उपकरण में कमियां आना शुरू हो जाएंगी। इसलिए किसी भी उपकरण पर काम करते हुए वैक्यूम की प्रक्रिया का बिल्कुल अच्छी तरह से आपको ध्यान रखना चाहिए और अच्छी तरह से ही गुड प्रैक्टिस के द्वारा ये प्रक्रिया आपको करवानी चाहिए। दूसरी बात, R290 एक फ्लेमेबल रेफ्रिजरेंट है। अगर आप इसे बैक प्रेशर के माध्यम से भर रहे हैं तो दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपको इस रेफ्रिजरेंट को किसी भी उपकरण में भरते हुए बाय वेट ही यह प्रक्रिया अपनानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों बैक प्रेशर जैसा मैं आपको हर बार बताता हूँ कि मौसम के हिसाब से घट या बढ़ जाता है, इसलिए आप इस चीज़ को ज़्यादा ध्यान में नहीं रख पाएंगे। इसलिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप वज़न तोलकर जो वज़न उस उपकरण पर रेफ्रिजरेंट का लिखा हुआ है सारी प्रक्रियाएं अच्छी तरह से करके वो वज़न का गैस आप उस उपकरण में डाल दें और फिर उपकरण के कार्य को देखें तो आपको 100% कार्य आपका सही मिलेगा। क्योंकि बैक प्रेशर में अगर मान लीजिए सिस्टम में कुछ नमी रह जाती है या फिर आपके वैक्यूम में कुछ कमियां रह जाती हैं तो बैक प्रेशर बढ़ेगा और आप उसमें गैस डालते रहेंगे, क्योंकि डोमेस्टिक उपकरणों में एक सीमा होती है रेफ्रिजरेंट को चार्ज करने की। अगर इस सीमा से ज़्यादा आप चार्ज करेंगे तो आप नुकसान उठा सकते हैं। एम्पेयर मीटर लगा कर रखिए, ध्यान से देखते रहिए और धीरे धीरे वैक्यूम करने के बाद आप रेफ्रिजरेंट को सिस्टम में छोड़ दीजिए और उसको इक्वलाइज होने दीजिए। सिस्टम को मत चलाइए। लीकेज वगैरह अच्छी तरह से चेक करने के बाद आप सिस्टम को चलाएं और फिर कूलिंग इफेक्ट देखें। अगर आप सिस्टम को चलते हुए रेफ्रिजरेंट को भर रहे हैं तो काफ़ी ध्यान से और काफ़ी धीरे से यह कार्य करें। ये एक बैड प्रैक्टिस माना जाता है, इसलिए रेफ्रिजरेंट को तोलकर पहले ही भर दें उपकरण को चलाने से पहले। और बातें, बैक प्रेशर जो R290A refrigerant का दोस्त होता है वो लगभग हमारा जो R22 refrigerant होता है उसके समकक्ष ही होता है। यानी कि आप इसका जो बैक प्रेशर है, अगर बाहर का मौसम 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास है तो 62 से 65 PSIG के बीच में रख सकते हैं। लेकिन मैं फिर आपसे यही कहना चाहूँगा, जो दोस्त नए हैं, जो इस फील्ड में नए हैं, कि गैस को तोलकर भरिए।
आप अपने पास एक सर्विस सिलेंडर को रखिए और उपकरण पर उस गैस का वजन देख लीजिए और शॉपकीपर से आप अपने सर्विस सिलेंडर में उतना ही वजन का गैस अपने सिलेंडर में लेकर चलिए। सर्विस सिलेंडर के साथ काम करते हुए आप बिल्कुल निश्चिंत रहेंगे, क्योंकि सर्विस सिलेंडर विशेषकर इन्हीं कार्यों के लिए बनाया जाता है ताकि आप अगर बाहर आउटडोर में काम कर रहे हैं, बाहर गर्मी धूप सीधी पड़ रही है तो भी आपको कोई नुकसान ना हो। तो दोस्तों 62 से 65 PSIG के बीच में आपको R290 का बैक प्रेशर भरना है अगर किसी एयर कंडीशनर में आप गैस को चार्ज कर रहे हैं।